chattishgarh राज्य एड्स नियंत्रण समिति रायपुर के निर्देश से सब आगे समाज सेवी संस्था धमतरी में सत्र 2010 से अब तक एड्स नियंत्रण कार्यक्रम का कार्य कर रही तृतीय लिंग समुदाय के द्वारा यह संस्था टीजी समुदाय के लिए कार्य कर रही है। इनका कहना है कि लिंगीय समस्याओं के चलते उन्हें अपने घर से बाहर निकाल दिया गया, जिससे उन्हें अनेक प्रकार की समस्याएं होती है। लैंगिक भेदभाव के चलते समाज में छक्का और हिजड़ा कर कर इनका मजाक उड़ाया जाता है। वहीं बेरोजगार और जीवन यापन के साधन के अभाव में उनकी आर्थिक स्थिति खराब होने लगी है, जिससे अब इनको राशन और आवास की समस्या हो रही है, जिसकी जानकारी उन्होंने कलेक्टर जनदर्शन के माध्यम से दी गई है और राशन आवास की समस्याओं का समाधान करने की मांग भी की है।
राशन कार्ड ना होने से तो पहली समस्या तो सर ने बताया, जैसे कि राशन के लिए घर चलाने के लिए राशन जरूरी है। और पहली बात, और दूसरी बात यह है कि प्राथमिकता मिल जाएगी हमको धमतरी में, क्योंकि यहाँ है हम इसी धमतरी के होकर भी इस धमतरी के नहीं हैं। उसके बाद से लेकर जॉब और वैकेंसी, कई सब चीज़ों में जो राशन कार्ड की ज़रूरत होती है वो अभी तो इंटरनेशनल थर्ड जेंडर आईडी के लिए हमने अप्लाई किया है, तो बोले हैं सर कि बन के आया करके, अब वो जैसे ही आएगा राशन कार्ड भी आ जाएगा। तो बस यही एक बोलना है कि राशन कार्ड हमको जल्द से जल्द बना के दे दिया जाए।
जो कि इन लोगों की समस्याएं हैं कि इनको आवास नहीं मिला है। आवास के लिए हम कलेक्टर साहब के पास आए थे। सर कलेक्टर साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि जल्द से जल्द उसकी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन अभी फ़िलहाल इनको किराए से मकान पे रहकर उनका किराया कलेक्टर साहब के द्वारा दिया जाएगा और इसको समाज कल्याण विभाग को बोला गया है कि वे उसको जहां रह रहे हैं वहां निरीक्षण करें और जल्द से जल्द।